नमस्कार, सुआवती आपका फूड नगरे में आज हम बात करेंगे मनिपुर के एक विशिष चावल के बारे में जो पूरे भारत और विदेशों में चरचा का विशे बन चका है मनिपुरी ब्लैक राइस मनीपुरी ब्लैक राइस जिसे स्थाने भाशा में चाक हाव कहा जाता है हाल ही में भोगोलिक संकेत यानि जी आई टैक से सम्मानित किया गया है इसका मतलब है कि अब केवल मनीपुर में उगाय गये चावल को ही ब्लैक राइस कहा जा सकता है और यह मनी पुरकी पहचान बन गया है लेकिन यह जी आई टेक चावल और किसानों के लिए क्या माइन रखता है यह टेक भोगोलिक संकेत रजिस्ट्री द्वारा दिया जाता है जो वानिज और उद्ध्योग मंत्राले के तहट आता है यह एक ऐसा चिन है जो विशेश गुण और पहचान वाले उत्पाद को दर्शाता है जो किसे विशेश भोगोलिक शेत्र से आता है भारत में अब तक लगभग 361 उत्पादों को यह टेक मिल चुका है यह टेक जीवन भर के लिए नहीं होता यह दस वर्शों के लिए मानने होता है इस अवधी के बाद उत्पादकों को फिर से आविदन करना पड़ता है इस प्रक्रिया में एक साल तक का समय लग सकता है और अगर दावे सही नहीं होते हैं तो आविदन भी खारिज हो सकता है मणीपुरी ब्लैक राइस के खेती चाक हाओ पोईरीशन और गेनिक प्रोडियोसर कमपनी द्वारा की जाती है जिसमें लगबग एक हजार किसान जुड़े हुए है हाल ही में प्रगदी मैदान में आयुजित वर्ल्ड फूड एक्सपो में इस कमपनी को 58 टन चावल का ओर्डर मिला है जिसमें घरेलू और अंतराश्ट्री ये दोनु प्रकार के ओर्डर शामिल है मारचंग शी ने कमपनी के ओपरेशन हेड के अनुसार उन्हें अमेरिका के लिए 15 टन और इंग्लेंड के लिए 20 टन चावल का ओर्डर मिला है इसके अलावा भारत में औरगेनिक अगरिकल्चरल प्रोड़क्स बेचने वाली एक कमपनी के साथ हर महीने 5 टन चावल सप्लाई करने का समझोता हुआ है मारचंग शिने ने चाखाव चावल की विशेशताय बताई इसका ग्लाइसमिक इंडेक्स सिर्फ 43 है जो किसी भी चावल के लिए सबसे कम है इसका मतलब है कि हमधुमे रोगियों के लिए भी उप्यूगता है क्योंकि कम ग्लाइसमिक इंडेक्स वाले खाद्य पदार्थ रक्त शरकरास्तर को बहतर तरीके से नियंद्रित कर सकते है चाखाव चावल केवल इसके स्वास्त लाब के लिए ही नहीं जाना जाता इसके सुगंद और स्वाद भी अध्वितिय है यह पोश्टिक तत्वों से भरपूर है और इसमें एंधोसाइनिन एक शक्तिशाली एंटियोक्सिडिन मौजूद है जो रधे रोग और कैंसर जैसे बिमारियों से बचाव में मदद करता है किसानों और उत्पादकों का मानना है कि जियाई टैक से घरेलू और अंतराश्री बाजारों में उत्पादन और विक्रित दोनों को बढ़ावा मिलेगा औरगेनिक उत्पादों को बढ़ावा दिने के लिए चल रही सरकार की पहलों के साथ चाक हाओ चावल के भविशी की संभावनाय उजवल नजर आती है अधिक दिल्चस पकानियों के लिए लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले अगली बार तक जिग्यासु बने रहे और खोजते रहे